कपिल की करीब एक महीने में शादी होने वाली है। पैसे की अचानक कमी के कारण वो पैसे उधार लेने का फैसला करता है, लेकिन मार्केट में मौजूद इतने तरह के लोन के कारण वो घबरा जाता है। आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। आज के वीडियो में हम अलग-अलग तरह के लोन और किन के लिए वो सूटेबल हैं उस पर डिस्कस करने जा रहे हैं। मार्केट में कई तरह के लोन हैं जिन्हें Secured loan और Unsecured loan के रूप में categorize किया जा सकता है। तो कपिल के मामले में वापस आते हैं। gold loan के लिए उसे सिक्योरिटी के रूप में बैंक में कुछ गोल्ड रखना होगा जिसे Secured loan कहा जाता है, और सिक्योरिटी के रूप में रखे जाने वाले गोल्ड को collateral कहा जाता है। अब अगर वो लोन को रीपे करने में फेल हो जाता है तो बैंक उस asset को, जो इस मामले में गोल्ड है, बेच सकती है और पैसे रिकवर कर सकती है। चूंकि ये लोन कुछ collateral द्वारा सिक्योर्ड किए जाते हैं, ये कम इंटरेस्ट रेट चार्ज करते हैं और बैड credit score वाले भी इसका फायदा उठा सकते हैं। वेरी क्विकली, credit score एक थ्री डिजिट नंबर है जो lender को borrower के क्रेडिट बिहेवियर के बारे में बताता है। ये मूल रूप से borrower के क्रेडिट वर्दीनेस को दिखाता है। कपिल का दूसरा बोरोइंग ऑप्शन वेडिंग लोन एक Unsecured loan है जहां किसी collateral की जरूरत नहीं है। ये लोन आमतौर पर Secured loan के कंपैरिजन में ज्यादा इंटरेस्ट चार्ज करते हैं। अब अलग-अलग लोन देखते हैं जो दोनों कैटेगरीज के तहत आते हैं। हम Secured loan के साथ शुरू करते हैं। कुछ सबसे पॉपुलर Secured Loans हैं home loan, vehicle loan, gold loan वगैरह। आइए इन Loans के बारे में और ज़्यादा गहराई के साथ जानें। हम home loan के साथ शुरू करेंगे। home loan एक बड़ा टिकट साइज Secured loan है जो किसी मकान को खरीदने या उसे बनाने के लिए लिया जाता है। इस लोन में खुद मकान ही बैंक के लिए सिक्योरिटी है। ये 10 साल, 15 साल, 25 साल या इससे ज़्यादा लंबे पीरियड के लिए होते हैं। बैंक आमतौर पर प्रॉपर्टी वैल्यू के 80% तक का लोन सैंक्शन करते हैं। इसका मतलब यह हुआ कि 1 करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी पर आपको बैंक से 80 लाख रुपए तक का लोन मिल सकता है। आप home loan को मंथली इंस्टॉलमेंट्स में रीपे कर सकते हैं जिसे EMI कहा जाता है। अब नेक्स्ट ऑटो लोन है। ये लोन नई या पुरानी कार, बाइक या किसी और व्हीकल को खरीदने के लिए लिए जाते हैं। व्हीकल अपने आप में बैंक के लिए सिक्योरिटी है।
ये लोन आमतौर पर ईएमआई में तीन से सात साल के पीरियड में पे बैक किए जाते हैं और अगर borrower लोन को रीपे करने में फेल हो जाता है तो बैंक व्हीकल को सीज कर सकती है। अब gold loan की तरफ बढ़ते हैं। जैसा कि नाम से पता चलता है, gold loan गोल्ड के बदले लिया जाता है। lender या बैंक आपके गोल्ड को सिक्योरिटी के रूप में लेंगे और आपको इसके बदले पैसे देंगे। आप लोन के रूप में गोल्ड के वैल्यू का 90 परसेंट तक प्राप्त कर सकते हैं। आमतौर पर आप मैक्सिमम पाँच सालों तक के लिए gold loan ले सकते हैं। gold loan पॉपुलर है क्योंकि आप ईएमआई में केवल इंटरेस्ट पे करते हैं और मैच्योरिटी पर पूरा लोन अमाउंट चुका सकते हैं। अगला हमारे पास लोन अगेंस्ट प्रॉपर्टी है। इस लोन में borrower अपने घर या किसी कमर्शियल प्रॉपर्टी को बैंक के पास सिक्योरिटी के रूप में देकर अमाउंट बोरो कर सकता है। आप लोन के रूप में प्रॉपर्टी वैल्यू का लगभग पैंसठ परसेंट से सत्तर परसेंट प्राप्त कर सकते हैं। अगला लोन अगेंस्ट सिक्योरिटीज है। अगर आपने किसी कंपनी के शेयर्स, बॉन्ड्स या mutual fund में इन्वेस्ट कर रखा है तो आप इन सिक्योरिटीज को उसे लोन लेने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इन सिक्योरिटीज को loan ke liye बैंक या किसी दूसरे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के पास इन शेयर्स को सिक्योरिटी के रूप में रख सकते हैं। आप लोन के रूप में शेयर्स के वैल्यू का लगभग 50 परसेंट तक ले सकते हैं। अब अगला secured loan है title loan. तो title loans में आप lender के पास सिक्योरिटी के रूप में अपना व्हीकल या होम या लैंड रखकर उधार ले सकते हैं। इन लोन के तहत टाइटल यानी कि asset का ओनरशिप टेम्परेरीली lender को ट्रांसफर कर दिया जाता है। ये लगभग 30 दिनों के बहुत ही शॉर्ट टर्म Loans होते हैं। जैसे ही आप लोन रीपे कर देते हैं, ओनरशिप वापस आपको ट्रांसफर कर दी जाती है। इस लोन में आमतौर पर लगभग 300 परसेंट सालाना का हाई इंटरेस्ट रेट चार्ज किया जाता है। अब आइए Unsecured Loans की तरफ बढ़ते हैं। तो Unsecured Loans वैसे लोन होते हैं जहां borrower को collateral के रूप में lender के पास कोई asset रखने की जरूरत नहीं होती। Unsecured Loans में सबसे ज्यादा पॉपुलर Personal loan है। आइए इसके बारे में और जानते हैं। Personal loan के मामले में आपको बैंक के पास कोई सिक्योरिटी रखने की जरूरत नहीं होती। आप किसी भी पर्पस के लिए मनी का यूज कर सकते हैं, चाहे मेडिकल इमरजेंसीज हो, ट्रैवलिंग हो या और कुछ। लोन का अमाउंट आपकी इनकम और credit score पर डिपेंड करेगा। अगर आपका credit score बुरा है तो बैंक आपको लोन देने से मना कर सकता है। Wedding loan, travel loan, home renovation loan, education loan और पेंशन लोन सभी Personal Loans ही होते हैं। अब हम instant Loans की ओर मूव करते हैं। ये छोटे और क्विक लोन होते हैं जिनका लाभ तब उठाया जा सकता है जब किसी को पैसों की अर्जेंट नीड हो। आमतौर पर ये बहुत शॉर्ट टर्म लोन होते हैं। पैसों का यूज किसी भी पर्पस के लिए किया जा सकता है। हम कह सकते हैं कि instant Loans भी एक तरह के Personal Loans ही हैं।
चलिए एक और तरह की unsecured loans, short term business loan की तरफ बढ़ते हैं। अगर किसी बिजनेस को फाइनेंशियल क्रंच का सामना करना पड़ता है तो वो Short Term Business Loan का रुख कर सकते हैं। इस लोन की रकम ओनर की प्रोफाइल और बिजनेस कितना प्रॉफिटेबल है उस पर डिपेंड करता है। अगला, चलिए क्रेडिट कार्ड की तरफ मूव करते हैं। तो क्रेडिट कार्ड का यूज बिना एक्चुअल मनी को खर्च किए हुए अपने एक्सपेंसेस को पे करने के लिए किया जाता है, लेकिन आपको लेट पेमेंट चार्जेस से बचने के लिए फिक्स्ड टाइम के अंदर रीपे करना होता है। और अगर आप समय पर बकाया रीपे करने में फेल हो जाते हैं तो आपको पेनल्टी और हाई इंटरेस्ट पे करना होता है। इसी के साथ हम इस वीडियो के अंत में आते हैं। अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें। हम आपसे जल्द ही दूसरे इंसाइटफुल वीडियो के साथ फिर मिलेंगे।
Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully.